नमस्कार, बहुत स्वागत है Vistaar News आप देख रहे हैं। रात के आठ बज चुके हैं, स्पेशल रिपोर्ट का वक्त है, लेकिन सबसे पहले बड़ी खबर आपको दिखाएंगे, जहां तीसरी बार जीत के बाद पहली बार काशी दौरे पर प्रधानमंत्री मोदी आए हैं। किसान सम्मान निधि के सत्रहवीं किस्त जारी कर दी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और सत्रहवीं किस्त प्रधानमंत्री ने जारी की है। और फिर उसके बाद दशाश्वमेध घाट में पहुंचे हैं और दशाश्वमेध घाट पर उन्होंने मां गंगा की आरती की है। सत्रहवीं किस्त भी किसानों को दे दिया है, किसानों का मान सम्मान बढ़ाया है। और फिर काशी जिसलिए जानी जाती है, धर्म के लिए जानी जाती है, उस धर्म को, उस वैभव को, उस विरासत को उन्होंने सहेजा है, समेटा है। तस्वीर देखिए आप, इस तस्वीर को देखिए और समझिए कि किस तरह से जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दशाश्वमेध घाट में पहुंचे तो किस तरह से माहौल था। इस तरह से भक्ति भाव में विभोर नजर आ रहे हैं। और ये तस्वीरें कोई रिकॉर्डेड नहीं है, ये लाइव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं। और ये भीड़ देखिए, तमाम लोग मौजूद हैं। और काशी का उत्कर्ष देखिए, अपने सांसद को देखने के लिए किस तरह से उमंग उत्साह है। लगातार जब जीत का मार्जिन घटा तब बोली गई कई बातें विपक्ष के द्वारा, लेकिन अभी भी जो पॉपुलैरिटी है प्रधानमंत्री की उसको आप देख सकते हैं। ये तस्वीरें आप देखते रहिए, समझते रहिए। गंगा आरती चल रही है, सीधी तस्वीरें हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भक्ति भाव में लीन नजर आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी उनके साथ में नजर आ रहे हैं, वो भी हैं उनके साथ, और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं।
से मेघालय की लतिका राव। इनके बाद आएंगी उत्तर कन्नड़ कर्नाटका से श्री लता राजीव हेगड़े जी, हमारी कृषि सखी दीदी श्री लता राजीव हेगड़े।
ये मंच की तस्वीर देख लीजिए किस तरह से तमाम गणमान्यों की झांकी है और ये पुजारी जो हैं वहां के वो सभी पूजा कर रहे हैं। और घाटों को पूरी तरह से दीपक से सजाया गया है।
अगली कृषि सखी दीदी है वाराणसी उत्तर प्रदेश से मीरा पाल।
तमाम भव्यता दिव्यता जिसके लिए काशी जानी जाती है उसको दिखाया जा रहा है।
इसी के साथ मैं आप सबकी बहुत जोरदार तालियों के बीच युग दृष्टा युग दृष्टा।
तमाम जो वहां के लोग हैं वो मौजूद हैं, तमाम व्यवस्थाएं की गई हैं। और ये देखिए आप मां गंगा की तरफ बढ़ चले हैं तमाम पुजारीगण, और वहां पर जाकर जो आगे की विधि है, आगे का जो पूजन है वो सब कुछ किया जाएगा। ये तस्वीरें आप देख लीजिए, वाराणसी की सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं। Vistaar News आपको सीधी तस्वीर दिखा रहा है जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में मां गंगा की आरती की जा रही है। लगातार तीसरी बार जीत दर्ज करने के बाद प्रधानमंत्री मोदी अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी पहुंचे, यानी कहां? बाबा के दरबार में, विश्वनाथ के दरबार में, और उन्होंने अन्नदाताओं का सत्कार किया है। तीसरी बार पीएम पद की शपथ लेने के बाद ये प्रधानमंत्री का पहला काशी दौरा है। सबसे पहले प्रधानमंत्री किसान सम्मेलन में प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे, यहां देश भर से जुड़े हुए किसानों से संवाद किया, किसान सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त जारी की। रिपोर्ट देखिए और समझिए।
हर हर महादेव।
तीसरी जीत के बाद काशी पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी।
चुनाव जीतने के बाद आज हम पहली बार बनारस आयल है। काशी के जनता जनार्दन के हमार प्रणाम।
जीत के करीब चौदह दिन बाद प्रधानमंत्री जब काशी पहुंचे तो दिल खोलकर काशी वासियों को बधाई दी।
बाबा विश्वनाथ और मां गंगा के आशीर्वाद से काशी वासियों के असीम स्नेह से मुझे तीसरी बार देश का प्रधान सेवक बनने का सौभाग्य मिला है। काशी के लोगों ने मुझे लगातार तीसरी बार अपना प्रतिनिधि चुनकर धन्य कर दिया है।
इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने किसानों से संवाद किया और किसान सम्मान निधि की किस्त जारी की गई। PM Modi ने किसान सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त जारी की। बीस हजार करोड़ की सत्रहवीं किस्त जारी की गई। नौ दशमलव दो छह करोड़ किसानों को सम्मान निधि से फायदा मिला। किसान सम्मान निधि से किसानों को अब तक तीन दशमलव शून्य चार लाख करोड़ का लाभ मिला है। इस मौके पर करीब दो लाख चौहत्तर हजार काशी के किसानों को भी सीधा लाभ मिला है।
थोड़ी देर पहले ही देश भर के करोड़ों किसानों के बैंक खाते में पीएम किसान सम्मान निधि के बीस हजार करोड़ रुपए पहुंचे हैं। आज तीन करोड़ बहनों को लखपति दीदी बनाने की तरफ भी बहुत बड़ा कदम उठाया गया है।
कृषि सखी के रूप में बहनों की नई भूमिका, उन्हें सम्मान और आय के नए साधन दोनों सुनिश्चित करेंगे। मैं अपनी काशी से हिंदुस्तान के कोने-कोने में, गांव-गांव में आज टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए सभी किसान भाई बहनों का, देश के नागरिकों का अभिवादन करता हूं।
तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद ये पीएम का पहला काशी दौरा है। इस मौके पर एक बार फिर PM Modi ने कहा, मां गंगा ने बुलाया है और मैं यहीं का हो गया हूं। सुनिए।
अब तो मां गंगा ने भी जैसे मुझे गोद ले लिया है, मैं यहीं का हो गया हूं।
और वाराणसी में किसानों के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान भी वाराणसी पहुंचे। वे सीधे काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन पूजन अर्चन करने पहुंचे और फिर कार्यक्रम में शामिल हुए, जहां शिवराज ने सभा को संबोधित भी किया। और अब वो कृषि मंत्री हैं, इसलिए उनका संबोधन महत्वपूर्ण हो जाता है।
भारतीय अर्थव्यवस्था की कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है और किसान उसकी आत्मा है। और भारतीय जनता पार्टी का तो मानना है कि किसान ही भगवान है और किसानों की सेवा भगवान की पूजा है। और इसी भाव से लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसानों के कल्याण के काम में लगी है। ये किसान और किसानों किसान और खेती के प्रति प्रतिबद्धता है प्रधानमंत्री जी की, हमारी सरकार की, कि पहली फाइल अगर प्रधानमंत्री बनने के बाद कोई साइन की उन्होंने तो किसान सम्मान निधि किसान के खाते में डालने की फाइल साइन।
और किसान सम्मेलन के बाद प्रधानमंत्री सीधे मां गंगा का आशीर्वाद लेने काशी के दशाश्वमेध घाट पहुंचे, जहां की सीधी तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री के साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद रहे। प्रधानमंत्री मोदी ने विधि विधान से मां गंगा का पूजन अर्चन किया है। और जब प्रधानमंत्री अपना नामांकन भरने आए थे यहां से, तब भी उन्होंने मां गंगा से आशीर्वाद मांगा था और कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिला था।
ॐ केशवाय नमः, ॐ नारायणाय नमः, ॐ माधवाय नमः। हस्तौ प्रक्षालनं गोविन्द।
जीत के बाद मां गंगा से लिया आशीर्वाद। विधि विधान से प्रधानमंत्री ने मां गंगा की की पूजा।
सत्याः सन्तु यजमानस्य कामाः।
नामांकन से पहले भी प्रधानमंत्री ने चौदह मई को पहले मां गंगा की पूजा की, फिर नामांकन दाखिल किया और आज तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री बनने के बाद PM Modi ने मां गंगा की पूजा की।
बोलिए गंगा माता की जय। नमः पार्वती
गंगा पूजन के बाद प्रधानमंत्री गंगा आरती में भी शामिल हुए। इस मौके पर प्रधानमंत्री के साथ सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ, यू पी की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी मौजूद रहीं।
श्री वृंदावन के बिहारी लाल की जय।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ इस तरह आज फिर से मां गंगा की आराधना करते हुए नजर आए, उनका पूजन करते नजर आए और प्रधानमंत्री ने मां गंगा से आशीर्वाद लिया वाराणसी की जनता के लिए, देश की जनता के लिए। आगे बढ़ेंगे और अब रुख करेंगे बेहद ही महत्वपूर्ण बेहद ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर अब हम बात करेंगे। राहुल प्रियंका का रथ साधेगा उत्तर दक्षिण पथ। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने वायनाड लोकसभा सीट छोड़ने का फैसला किया है। वह अपने रायबरेली से सांसद बने रहेंगे। पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि प्रियंका गांधी वायनाड सीट पर होने वाले उपचुनाव में कांग्रेस की आधिकारिक प्रत्याशी होंगी। बता दें कि राहुल गांधी ने हाल ही में संपन्न हुए लोकसभा चुनाव में अपनी दोनों सीटों यानी कि वायनाड और रायबरेली पर प्रभावशाली अंतर से जीत हासिल की थी। कांग्रेस ने इस फैसले से उत्तर दक्षिण पथ को जोड़ने की कोशिश की है। कांग्रेस ने उत्तर से दक्षिण तक कांग्रेस को साधने की पूरी तैयारी कर ली है।
और उत्तर से दक्षिण तक साधने की जो तैयारी है वो अब राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से जुड़ेंगी। समझिए कैसे उत्तर से दक्षिण तक साधने की तैयारी। उत्तर में कांग्रेस को मजबूत करेगा कौन चेहरा? ये चेहरा। क्यों? क्योंकि ये रायबरेली से सांसद है। और अगर वहीं दक्षिण भारत की बात की जाए तो दक्षिण में कौन मजबूत करेंगी वायनाड से? प्रियंका गांधी मजबूत करेंगी। अच्छी खासी किलेबंदी की तैयारी कर ली है जो कांग्रेस पार्टी ने, और वायनाड से बहन को और खुद मां की सीट जो है, सोनिया गांधी की सीट जो है, जो परंपरागत सीट है, कल भी आपको दिखाया था, समझाया था कि कैसे फिरोज शाह गांधी यहां से चुनावी मैदान में थे और फिर उसके बाद जो है अब राहुल गांधी उनकी विरासत को संभालने वाले हैं। तो उत्तर और दक्षिण दो ध्रुवों को देख लीजिए और इनको जोड़ने की कांग्रेस की कोशिश रहेगी। क्या कुछ होगा ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन जो अभी की जा रही है कोशिश, जो सियासी महकमे में हलचल है, उसको हम आपको बता रहे हैं। और कांग्रेस के इस ऐलान के बाद गांधी परिवार को लेकर सियासत एक बार फिर गर्मा गई है, वो भी सुन लीजिए, समझ लीजिए कि कैसे।
राहुल गांधी जी अपना रायबरेली का सीट रखना चाहिए। वायनाड से खाली सीट पे प्रियंका जी लड़ना चाहिए।
मेरा रायबरेली से और वायनाड से इमोशनल कनेक्शन है। प्रियंका वायनाड से चुनाव लड़ेगी।
दोनों रायबरेली में भी हम दोनों मौजूद होंगे और वायनाड में भी।
हम तो पहले ही दिन से कह रहे थे कि वायनाड की जनता, केरला की जनता को राहुल गांधी धोखा देने वाले हैं।
कांग्रेस पार्टी का मंत्र है परिवारवाद और परिक्रमावाद। इसलिए परिवार परिवार और हर जगह परिवार की परिक्रमा करने वालों का जमावड़ा।
बहुत अच्छा रनअवे ब्राइड मूवी देखी थी ना, हमेशा भागते रहते हैं दुल्हन, तब राहुल गांधी वायनाड से भागे, अच्छा है। प्रियंका गांधी लड़े, शुभकामनाएं। हालांकि चुनाव आसान नहीं होगा उनके लिए।
तो सुना आपने किस तरह से जैसे ये फैसला आया, मल्लिकार्जुन खड़गे ने घोषणा की, उसके बाद से ही तमाम जो पक्ष का धड़ा है, भारतीय जनता पार्टी का धड़ा है, एक सुर में आलोचना करता हुआ नजर आया। कह रहा है कि भाग गए हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। और इन बयानों का साफ मतलब है कि वायनाड का उपचुनाव भी जो होगा वो दिलचस्प होगा। प्रियंका गांधी पहली बार चुनावी मैदान में है, तो इस बार इनके पति रॉबर्ट वाड्रा ने भी खुलकर बोला है कि इस बार ना नहीं सुना रॉबर्ट वाड्रा ने। सुनिए क्या कुछ कहा है रॉबर्ट वाड्रा ने।
प्रियंका ज़रूर सारे मुद्दों को उठाएंगी, हर बात उठाएंगी, जैसे राहुल ने भी उठाया। प्रियंका इस समय में उन्होंने वैसे ही, चाहे वो संसद में थे या नहीं, बहुत मेहनत की है और हर चीज़ समझी है वो, और उनको पता है लोगों की ज़रूरत क्या है और वो ज़रूरत पूरी करेंगी, उनकी आवाज़ रखेंगी, बुलंद करेंगी लोगों की आवाज़ संसद में।
तो यानी कि रॉबर्ट वाड्रा भी खुश हैं। रॉबर्ट वाड्रा भी अब प्रियंका गांधी चुनावी मैदान में हैं तो पहले से ही कह रहे हैं कि वहां की जनता की अपेक्षाओं को पूरा करेंगे, उम्मीदों पर खरा उतरेंगे और तमाम चीजें करेंगे। उपचुनाव के नतीजे क्या होंगे ये वक्त बताएगा, लेकिन जो सियासत है इस पर भरपूर हो रही है। भारतीय जनता पार्टी हो या फिर कांग्रेस, दोनों ही धड़ों के जो तमाम नेता हैं वो सब कोई अपनी प्रतिक्रिया रख रहे हैं, हर कोई कुछ कह रहा है। आगे बढ़ते हैं और मध्य प्रदेश में स्कूल चले हम अभियान की शुरुआत हुई है, उसी की बात करेंगे। स्कूल चले हम अभियान लंबे समय से चल रहा है, लेकिन अब वो अलग अंदाज में मध्य प्रदेश में दिखाई देगा। मध्य प्रदेश में स्कूल चले हम अभियान की शुरुआत हुई है, इसका शुभारंभ खुद प्रदेश के मुखिया सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने किया है। ये अभियान की खूबसूरत तस्वीरें आप देख सकते हैं, जहां खुद खुद मुख्यमंत्री ने क्या किया है, अभियान का शुभारंभ किया है और बच्चों को पढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया है। अभियान के शुभारंभ में क्या क्या हुआ है, कार्यक्रम में सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने क्या कुछ कहा है वो भी आपको सुनाएंगे, रिपोर्ट दिखाएंगे। लेकिन इस तस्वीर को देखिए कैसे बच्चों को गोद में ले रहे हैं सी एम डॉक्टर मोहन यादव। एक जमीनी कार्यकर्ता को जब मुख्यमंत्री बनाया गया था तो बहुत सारे सवाल थे कि कैसे कैसे संभालेंगे, कैसे प्रदेश चलाएंगे, लेकिन चरैवेति चरैवेति लगातार डॉक्टर मोहन यादव अपने आप को साबित कर रहे हैं। उनतीस की उनतीस सीटें उन्होंने दे दी, लगातार एक्शन ले रहे हैं, प्रशासनिक दक्षता की उनकी सराहना हो रही है और अब एक अलग अंदाज, अलग रूप देखने को मिला है। देखिए बच्चों के हाथों में गुलाब के फूल हैं और सी एम डॉक्टर मोहन यादव कन्या पूजन करते हुए नजर आ रहे हैं, उनको पुस्तकें भेंट रहे हैं, भेंट कर रहे हैं और पढ़ने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं। और बड़ी जिम्मेदारी भी दी है उन्होंने कि सभी विधायक, सभी सांसद, सभी मंत्री और सभी अधिकारी एक स्कूल गोद लेंगे, बाकायदा वहां जाएंगे। और अब इस खूबसूरत रिपोर्ट को देखिए और समझिए इस पूरे अभियान को।
प्रदेश का ये नारा है, बह रही धारा है, स्कूल तुमको बुला रहा है,
स्कूल चले हम अभियान की शुरुआत, सी एम डॉक्टर मोहन ने किया आगाज। एम पी में स्कूल चले हम अभियान की शुरुआत हो चुकी है। आज से तीन दिन यानी कि बीस जून तक प्रदेश भर में प्रवेश उत्सव मनाया जाएगा। सी एम मोहन यादव ने अभियान की शुरुआत की। वे सुभाष एक्सीलेंस स्कूल के प्रवेश उत्सव में शामिल होने पहुंचे, जहां उनके साथ कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग और जनजातीय कार्य एवं वन विभाग के मंत्री कुंवर विजय शाह भी मौजूद रहे। सी एम डॉक्टर मोहन ने पांच बच्चों को तिलक लगाकर और किताबों का सेट देकर नए सत्र में स्वागत किया। साथ ही जे ई ई एडवांस में अच्छी रैंकिंग के साथ पोजीशन बनाने वाले बच्चों को सी एम ने प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। प्रदेश के मुखिया सी एम डॉक्टर मोहन ने यहां सभा को भी संबोधित किया।
बड़े पैमाने पर स्कूल की सरकारी व्यवस्थाओं का जो लाभ लेते हैं, उनका संघर्ष उनके बाद के जीवन के लिए भी बहुत लंबे समय तक काम आता है। इसलिए सरकारी विद्यालयों की व्यवस्थाओं को लेकर के मेरे मन में विशेष प्रेम भी है और उत्कंठा भी है कि इनके लिए जितना अच्छा हो सकता है वो जरूर करने की आवश्यकता है। इसमें कोई कोर कसर बाकी नहीं रहने देने वाली। शिक्षा नीति दो हज़ार बीस जो लागू की है, उस शिक्षा नीति के माध्यम से भविष्य में हमारी युवा पौध कैसी बनना चाहिए, इसके श्रेष्ठतम कल्पनाएं की गई है। और हम भी अपनी सरकार के माध्यम से तय कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी ने जो हमको मौका दिया है, मध्य प्रदेश ने उच्च शिक्षा में सबसे पहले अपनी शिक्षा नीति लागू की है। उदय जी, आप प्लान बनाइए, हम आपके लिए नरेंद्र मोदी जी की कल्पना के हिसाब से मध्य प्रदेश को फिर नंबर वन में रखना चाहेंगे, जहां स्कूल शिक्षा में वो सब मिले जिसकी उनके माध्यम से कल्पना की गई। हमारा तो सबसे बड़ा उदाहरण भगवान कृष्ण का है। आप अपने तो सौभाग्य, हम तीन चार पांच साल की उम्र में स्कूल जाते हैं, ये उनके लिए, हम सबके लिए जानकारी के लिए और महत्व का विषय है। भगवान कृष्ण का स्कूल में, अर्थात उस समय गुरुकुल होते थे, ग्यारह साल की उम्र में वो स्कूल आए। अब ये ग्यारह साल की उम्र आमतौर पर हमारे यहाँ कितनी मिडिल के स्कूल में पहुंचने के समय होगा, लेकिन ग्यारह साल की उम्र में आने के बाद भी उज्जैन में शिक्षा ग्रहण करने का मौका तो केवल चौसठ दिन मिला है। सी एम राइज स्कूल की स्पीड है, इसकी समीक्षा हम करने वाले हैं, लेकिन इनके साथ साथ बाकी भी विद्यालय के अंदर जो न्यूनतम आवश्यकता है वो सब देने वाले हैं, कोई किसी प्रकार से कमी नहीं रहने देंगे। पी एम श्री योजना के अंतर्गत उत्कृष्ट शिक्षा देने की व्यवस्था हमारे विद्यालयों में की जा रही है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये सुविधाएं लगातार और मिलती जाएगी और हम सब मिलकर के शिक्षा के बाद अपना भविष्य अपने हाथ से एक बार फिर नरेंद्र मोदी जी की तरह बनाते हुए दिखाई देंगे।
इस कार्यक्रम में जनजातीय कार्य एवं वन विभाग के मंत्री कुंवर विजय शाह ने Vistaar News से खास बातचीत की, जिसमें उन्होंने कहा कि सभी शिक्षण स्थानों में जन गण मन अनिवार्य किया जाए। मदरसों में भी जन गण मन गायन और झंडा वंदन अनिवार्य करने की मांग की है।
मेरे पास मध्य प्रदेश के इकतीस हज़ार सात सौ अट्ठाईस स्कूल ट्राइबल डिपार्टमेंट के हैं और शिक्षा विभाग का एक छोटा सा हिस्सा जो उन्यासी ट्राइबल ब्लॉक में शिक्षा की व्यवस्था हम लोग देखते हैं मोहन जी के नेतृत्व में। आने वाले समय में जैसे आपने आज देखा, सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि जो सात साल पहले हमने जो पौधा लगाया था सुपर हंड्रेड, तो लोगों ने हमारा मजाक उड़ाया था, बोले विजय शाह ये कहाँ से ले आया सुपर हंड्रेड। आज उस सुपर हंड्रेड में से जो गांव गरीब किसान मजदूर के बेटे होते थे, इंदौर और भोपाल में रह कर के एल एन जैसी बड़ी संस्थाओं से मैंने उनको शिक्षा दिलवाने का प्रयास किया। देशभक्ति का जज्बा, देश प्रेम का जज्बा, राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान हर स्कूल में क्यों नहीं होना चाहिए? मैं आपसे पूछता हूँ, तिरंगा क्यों नहीं फहराना चाहिए? और इसलिए हमारी सरकार ने यह निर्णय भी लिया है कि छठवीं क्लास से बारहवीं क्लास तक के जो स्कूल हैं, वहाँ स्कूल लगने के पहले स्कूल में तिरंगा फहराया जाएगा, जनगण मन होगा।
मध्य प्रदेश में गर्मियों की छुट्टी खत्म होने के बाद आज से प्रदेश के सभी सरकारी स्कूल खुल गए हैं, जिसके लिए सरकार ने स्कूल चलो अभियान की शुरुआत की है। अभियान का मुख्य उद्देश्य मध्य प्रदेश में शिक्षा के स्तर को सुधारना है। अभियान के तहत मंत्री, विधायक, सांसद एक एक स्कूल को गोद लेंगे। आई ए एस और अन्य अधिकारी भी स्कूलों को गोद लेंगे और महीने में कम से कम एक बार स्कूल मंत्री जाएंगे। साथ ही बीस जून को स्कूलों में भेंट कार्यक्रम किया जाएगा। इसके जरिए समाज के प्रभावशाली लोग स्कूल में आकर बच्चों से मिलेंगे, साथ ही उनका मार्गदर्शन करेंगे। Bureau report, Vistaar news.
और मध्य प्रदेश में स्कूल चले हम अभियान की शुरुआत हो चुकी है और ये जो है तीन दिन तक यानी कि बीस जून तक प्रदेश भर में प्रवेशोत्सव मनाया जाएगा। सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने अभियान की शुरुआत कर दी है। वे सुभाष एक्सीलेंस स्कूल के प्रवेशोत्सव में शामिल होने पहुंचे थे। उनके साथ कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग और जनजातीय कार्य और वन विभाग के मंत्री कुंवर विजय शाह भी मौजूद रहे। और अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं किसानों के सम्मान की। किसानों ने धान बोया है उसकी, सी एम ने किसान बनकर धान बोया है, देखिए जरा।
छत्तीसगढ़ में मानसून की एंट्री के बाद किसान खेती किसानी में लग गए हैं, जिसे देखते हुए सीएम विष्णुदेव साय ने किसानों का मनोबल बढ़ाया। राज्य में अच्छी खेती की कामना करते हुए जशपुर जिले के बगिया में सीएम ने अपने पुश्तैनी खेत में धान की बुआई की। सीएम ने अच्छी फसल की कामना के लिए खेतों में पूजा अर्चना कर इष्ट देवता को याद किया, फिर बीजों का छिड़काव किया। सर में पगड़ी, हाथों में धान लेकर खेत में धान छींटते हुए प्रदेश के मुखिया विष्णुदेव साय का वीडियो चारों तरफ वायरल हो रहा है।
हाँ, आज हमने धरती माता का पूजा अर्चना किया है और अपने हाथों से पांच मुट्ठी धान का बीज धरती माता के गोद में डाले हैं और धरती माता से प्रार्थना किए हैं कि ये बीज अच्छे से उगे, अच्छे से उसका ग्रोथ हो, किसी तरह से कोई कीट व्याधि का प्रकोप मत हो और अच्छा पैदावार हो। और पूरे छत्तीसगढ़ में किसानों के खुशहाली के लिए धरती माता से आज हम प्रार्थना की।
सीएम साय ने कहा कि मैं देश के प्रधानमंत्री को छत्तीसगढ़ के किसानों की ओर से धन्यवाद देना चाहता हूं।
आज हम धन्यवाद देना चाहेंगे पूरे छत्तीसगढ़ के किसानों की तरफ से, छत्तीसगढ़ की जनता की तरफ से, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को, जिनकी किसानों के प्रति बहुत चिंता है और कृषक सम्मान निधि की राशि वो किसानों को साल में छह हजार रुपया देते हैं, तीन किस्तों में आता है और किसानों पर बड़ा फायदेमंद होता है। इस पैसे से किसान अच्छा धान का बीज, खाद, दवाई खरीद सकता है और पैदावार बढ़ा रहा है।
किसान सम्मान निधि योजना के माध्यम से किसानों को लाभ हो रहा है, जिससे वे अच्छे बीज और अच्छी खाद खरीदकर पैदावार बढ़ा रहे हैं। उम्मीद है ये मानसून किसानों के लिए ढेर सारी खुशियां लाए। Bureau report, Vistaar News. Baloda Bazar की खबर Vistaar News बड़े साहस से, बहादुरी से दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि ये मुद्दा आपका है, ये मुद्दा छत्तीसगढ़ महतारी का है, इस प्रदेश का है, देश का है। बात देश की है तो Vistaar News बहादुरी के साथ सामने आया है। Vistaar News जब बहादुरी के साथ आपकी बात आप तक पहुंचा रहा था, तब हमारे बहादुर सहयोगी अजय यादव की बाइक को कुछ इस तरह से जलाया गया था असामाजिक तत्वों के द्वारा। देखिए मीडिया लिखा हुआ है, उनकी मां ने ये गाड़ी दी थी उनके जन्मदिन के दिन। दस तारीख की ये तस्वीर है और हमारे सहयोगी पहुंचे और उन्होंने जो है वो पूरा वाकया दिखाया, घटनाक्रम दिखाया। प्रदेश से भी हर कोई यही कहता रहा कि गलत हुआ है, लेकिन Vistaar News की साहस की हम तारीफ करते हैं। बलौदा बाजार हिंसा में जो Vistaar News के रिपोर्टर की बाइक जल गई थी, अब सीएम विष्णुदेव साय ने इस मामले को संज्ञान में लिया है।
रिपोर्टर को पचास हजार की आर्थिक सहायता देने का निर्देश दिया गया है। दस जून को उपद्रवियों ने Vistaar News के पत्रकार की जो बाइक आग के हवाले की थी, उसे लेकर सीएम ने खुद संज्ञान लिया है। मुख्यमंत्री की तरफ से पचास हजार की आर्थिक सहायता की हर कोई सराहना कर रहा है और Vistaar News की तारीफ करते हुए बहादुर रिपोर्टर की भी तारीफ की जा रही है। देखिए रिपोर्ट।
ये देखिए, ये जो बाइक है, इस बाइक को उन्होंने आग के हवाले कर दिया। इस बांस के डंडे से पहले इस गाड़ी को तोड़ा गया, उसके बाद यहाँ आग लगा दी गई। और इस गाड़ी में क्या लिखा है? इस गाड़ी में लिखा है मीडिया, यानी पत्रकार साथी।
पैसा पैसा एक एक पर जोड़ के इकट्ठा करके वो मेरे को पंद्रह अगस्त में पहली बार गिफ्ट की थी।
बलौदा बाजार हिंसा में उपद्रवियों ने सौ से ज्यादा गाड़ियों को आग में झोंक दिया। दरअसल दस जून को बलौदा बाजार जिले में सतनामी समाज का प्रदर्शन हिंसा में तब्दील हो गया। इस मामले को कवर करने पहुंचे हमारे Vistaar News के सहयोगी अजय यादव की बाइक को भी उपद्रवियों ने आग के हवाले कर दिया। लेकिन Vistaar News के संवाददाता अजय यादव डगमगाए नहीं और जनता को सच दिखाने के लिए विपरीत परिस्थिति में भी अपनी जाबाज रिपोर्टिंग जारी रखे और आज इसी बहादुरी का सम्मान हुआ है। Vistaar News के रिपोर्टर अजय यादव को मुख्यमंत्री ने पचास हजार की आर्थिक सहायता देने का निर्देश दिया है। ये तस्वीरें देखिए, अपनी जलती हुई बाइक देखकर रिपोर्टर फूट फूट कर रोने लगे। दरअसल अजय यादव को ये बाइक उनकी मां ने जन्मदिन पर तोहफे में दिया था, जिसे उग्र भीड़ ने आग के हवाले कर दिया। अजय यादव की मां ने फैक्ट्री में काम करके एक एक पाई जोड़कर तीन साल पहले अपने बेटे के लिए बाइक खरीदी थी। इसी बाइक से अजय यादव बलौदा बाजार में Vistaar News में जनता की आवाज बुलंद करते थे।
तीन साल पहले मेरी माता राम जो मम्मी है उर्मिला यादव, ये उनका तस्वीर है और ये तस्वीर है। और इन्होंने मेरे जन्मदिन पंद्रह अगस्त के जन्मदिन के समय में आ, मैं पैसा पैसा एक एक पर जोड़ के इकट्ठा करके वो मेरे को पंद्रह अगस्त में पहली बार गिफ्ट की थी।
अब ये बाइक जली तो सरकार ने भी संज्ञान लिया। मंगलवार को सीएम विष्णुदेव साय के निर्देश पर राज्य संचार प्रतिनिधि कल्याण समिति ने आज पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद स्वीकृत की है। इस निधि के अब तक केवल मीडिया प्रतिनिधियों को गंभीर बीमारी और दुर्घटना की स्थिति में आर्थिक मदद तो स्वीकृत की जाती थी, लेकिन राज्य में इस तरह का यह पहला मामला सामने आया है जब रिपोर्टिंग के दौरान पत्रकार की मोटरसाइकिल पर आगजनी होने पर राज्य सरकार की संवेदनशील पहल की गई। Bureau report, Vistaar news.
आगे बढ़ेंगे और सुरक्षा बलों के अदम्य साहस की बात करेंगे। सुरक्षा बलों की तरफ से माओवादियों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई की जा रही है, लगातार जवानों को सफलता मिल रही है। और अभी पंद्रह तारीख को ही नारायणपुर पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि अबूझमाड़ में पूरे साठ घंटे मुठभेड़ चली, जिसमें आठ लाख के आठ माओवादियों को मार गिराया गया। आठ लाख के आठ माओवादी यानी कि अठासी लाख रुपए के अठासी लाख के आठ माओवादियों को ढेर कर दिया गया। जिसके बाद Vistaar News ने सोचा कि क्यों ना ग्राउंड जीरो पर पहुंचा जाए और आप तक जमीनी हालात पहुंचाए जाएं। हमारे संवाददाता निकल पड़े उन जंगलों पर, उन खाड़ियों पर जिनको आप देख रहे हैं, और बिना किसी परवाह के, कांटों के, रास्ते के, धूप के, पानी के, तपिश के। आपका सवाल था क्या कुछ हो रहा है, आपको सब कुछ बताना है, निष्पक्ष तरीके से, पारदर्शी तरीके से समझाना, इसलिए ये तो जब जरूरी है। सफर आसान नहीं था, लेकिन बावजूद तमाम दिक्कतों के हमने ये खास रिपोर्ट आपके लिए तैयार की है, सीधा ग्राउंड जीरो से, जहां आठ जहां आठ नक्सलियों को नेस्त नाबूद किया गया है। रिपोर्ट देखिए।
अबूझमाड़ में जिस जगह पर लगातार साठ घंटे तक मुठभेड़ चली, जिसमें आठ माओवादियों को मार गिराया गया और सभी पर आठ आठ लाख रुपए का इनाम घोषित रहा, ये प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से, प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बताया गया, जिसमें से छह माओवादियों की शिनाख्त हुई, ये उनकी जानकारी जिन पर आठ आठ लाख रुपए का इनाम घोषित था। तो ये वो जगह है जहां पर वो सारी की सारी मुठभेड़ चली थी। वो ये आपको ग्राउंड जीरो की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। एक जवान शहीद हो गया इस मुठभेड़ में और दो जवान अभी भी जख्मी हैं, लेकिन हम आपको ग्राउंड जीरो की तस्वीरें दिखा रहे हैं, तो विस्तार से समझिएगा इस पूरे घटनाक्रम को, हम आपको विस्तार से सारी की सारी डिटेल देंगे। ये हैंड ग्लोव्स हैं, किसी जवान के लगते हैं ये हैंड ग्लोव्स। बहुत मुमकिन है कि जो जवान घायल हुआ होगा ये हैंड ग्लोव्स उसी के हों। माओवादियों के जूते कहा जा सकता है इन्हें, बहुत मुमकिन है कि ये जूते माओवादियों के हों, क्यों क्योंकि अगर घायल जवानों के जूते होते तो वो टैक्टिकल शूज कुछ अलग तरह के होते हैं, कॉम्बैट शूज कुछ अलग तरह के होते हैं। जो फट चुका है और आ, ये फटने के बाद जो बच गया हिस्सा ये उसका है। दरअसल हम हम जो इस तरह से बार बार हाथ को ये इस तरह से कर रहे हैं, यहाँ पर बहुत छोटी बहुत छोटी बीज हैं, मक्खियाँ, तो ग्रेनेड होते हैं या फिर बीजीएल होते हैं, वो जो है माओवादियों के द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं। और यहाँ एक और आ, जो सेल है फटा हुआ, ये यहाँ पर मौजूद है। आपको करीब से देखना चाहिए कि फटने के बाद इसकी सूरत क्या हो जाती है। आपने रॉकेट की तस्वीर देखी होगी कभी, तो इसका जो अगला हिस्सा होता है ना इस तरफ का, वो रॉकेट के समान नजर आता है और वो फटता है जैसे गिरने के बाद। आपको उसकी भी तस्वीर दिखाता हूं मैं, और वो स्प्रिंग कैसा दिखाई देता है हम आपको दिखा रहे हैं। ये रहा, रॉकेट के अगले हिस्से में इस तरह का ये रहता है सामान, लेकिन पक्के तौर पर यह भी नहीं कहा जा सकता कि यही वो अगला हिस्सा है कि उन्हें मोबाइल की लोकेशन से पिन पॉइंट करके उन्हें उनके इलाके को घेरा जा रहा है। और साथ ही साथ इनके जो इंटेलिजेंस है काफ़ी मजबूत हो चुकी है जवानों की, सुरक्षा बलों की। और अब जहां पर माओवादी हो रहे हैं, जहां पर वो इकट्ठे हो रहे हैं, उनकी सूचना उन्हें मिलती जा रही है। और इसी तरह से इस पूरे सीरीज को जब आप देखते हैं, इनकाउंटर की सीरीज को, तो एक सौ इकतीस माओवादियों की इसी तरह से मार गिराया जा चुका है और जवानों का भी कुछ नुकसान हुआ है इसी एनकाउंटर में जो तस्वीरें सामने आई हैं। मैं युकेश चंद्राकर हूं और Vistaar News का संवाददाता हूं।
तो ये तस्वीरें आप देखिए, इस तरह के घने जंगल होते हैं, दुर्दांत जो है यहाँ पर झाड़ियाँ होती हैं और तरह तरह के खतरे होते हैं। इन खतरों को पार करके Vistaar News आपको हर जानकारी पहुंचाता है। और बात करेंगे अब शेयर मार्केट के उछाल की। आज निवेशकों के लिए बाजार से खुशखबरी आई है। देखिए कैसे खुशखबरी ऐसे आई है, मैं जो समझाना चाह रहा हूं आपको, ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, इस तस्वीर में आपको ग्राफ्स दिखाई दे रहे हैं। ये ग्राफ्स कुछ ऐसे ही होते हैं जब शेयर बाजार में उछाल आता है। शुरुआती कारोबार में सेंसेक्स और निफ्टी ऑल टाइम हाई रहे। सेंसेक्स तीन सौ चौंतीस की बढ़त के साथ सतहत्तर हजार तीन सौ छब्बीस पर पहुंचा। निफ्टी तेईस हजार पांच सौ उन्यासी के स्तर पर पहुंचा। और चार जून को लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद शेयर मार्केट के आंकड़ों में बड़ी गिरावट भी देखने को मिली। एक दिन में ही निवेशकों को बड़ा नुकसान हुआ। वहीं चुनाव नतीजों से पहले जैसे ही एग्जिट पोल सामने आए थे, आंकड़ों में उछाल आया था। तीन जून को जो हुआ था वो भी हम आपको बताएंगे, सब कुछ समझाएंगे, बता भी रहे हैं। तीन जून को जो है सेंसेक्स सत्ताईस सौ सतहत्तर में आया था। और अब थोड़ा सा मैं आपको लाना चाहूंगा इस वॉल में और सब कुछ बताना चाहूंगा। काउंटिंग से पहले तीन जून को बाजार का हाल समझिए। तीन तारीख थी, पिछले पांच चार पंचवर्षीय का पांच चार चुनावों का हमने उस दिन भी विश्लेषण दिया था एग्जीक्यूटिव एडिटर हमारे Gyanendra Tiwari जी ने। तो तीन तारीख को क्या होता है बाजार का हाल, सेंसेक्स छिहत्तर हजार सात सौ अड़तीस, निफ्टी तेईस हजार तीन सौ अड़तीस, दो हजार सात सौ सतहत्तर अंक का उछाल था तीन तारीख को, और आठ सौ आठ अंक का उछाल था निफ्टी में। सेंसेक्स मार्केट मुंबई का और निफ्टी मार्केट अलग होता है। और फिर क्या होता है, काउंटिंग से पहले तीन दिन का ये हाल आपको बता दिया। बहुत बम्पर बढ़ोतरी थी, बहुत बाजार में उछाल था, निवेशक निवेश कर रहे थे, तरह तरह के जो पोर्टफोलियो हैं उनकी बात हो रही थी, किस में पैसा लगाना है, किसको खरीदना है, और जमकर खरीदारी की गई थी।
जमकर खरीदारी की गई थी। और फिर उसके बाद आती है अगली तारीख यानी कि चार तारीख। चार तारीख के बारे में समझिए, चार जून को लोकसभा चुनाव के नतीजे आने थे। सुबह से ही Vistaar News भी आपको पल पल की जानकारी बता रहा था। और चार जून को क्या होता है, सेंसेक्स धड़ाम करता है, सीधा धड़ाम करता है और इसी के साथ निफ्टी भी नीचे गिरता है, औंधे मुंह गिर जाते हैं दोनों। चार जून को लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद शेयर मार्केट के आंकड़ों में बड़ी गिरावट देखने को मिली। एक ही दिन में निवेशकों को इतना नुकसान हुआ जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था कि ऐसा कुछ होगा। तीन तारीख को चुनाव नतीजों से पहले जैसे एग्जिट पोल सामने आए थे, आंकड़ों में बम्पर उछाल था और चुनाव के बाद ये आलम हुआ कि दोनों ही जो है सेंसेक्स और निफ्टी धड़ाम गिरे। सेंसेक्स पांच दशमलव सात चार फीसदी और निफ्टी पांच दशमलव नौ तीन फीसदी गिरा और लगभग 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 अनुमानित जो आंकड़ा है, कई लोग इसे तीस लाख करोड़ कह रहे हैं, कई बीस लाख करोड़ कह रहे हैं, लेकिन जो इसका डेटा है वो बीस से तीस लाख करोड़ के बीच का है। और अब आज आ जाइए, सरकार बन गई, शपथ ग्रहण समारोह हो गया, कृषि विभाग तमाम बढ़ गए, सभी को मंत्री बना दिया गया और आज प्रधानमंत्री मोदी वाराणसी आए और किसानों की सम्मान निधि डाली गई। रिलेट करिएगा, सम्मान निधि डाली गई, हजारों करोड़ रुपए जो डाले जाते हैं इसका इंपैक्ट होता है क्योंकि गांव-गांव तक पैसा जाता है और खरीदारी होगी। जो शेयर मार्केट में जो खरीदने वाले होंगे वो क्या होंगे, किसी के पाइप में पैसा लगा होगा, किसी के किसी चीज में पैसा लगा होगा, और ये पैसा कौन खरीदने वाले कौन है? किसान सम्मान निधि में घर घर पैसा जा रहा है, पाइप खरीदे जाएंगे, शर्ट खरीदी जाएंगी, जूते खरीदे जाएंगे। और इसी सम्मान निधि का इंपैक्ट देखिए कि आज सेंसेक्स जीरो दशमलव तीन एक फीसदी का उछाल लेकर सतहत्तर हजार तीन सौ छब्बीस और निफ्टी जीरो दशमलव तीन शून्य फीसदी का उछाल लेकर तेईस हजार पांच सौ तिहत्तर का उछाल लेता है, और जिसके कारण किसान सम्मान निधि का डायरेक्ट इंपैक्ट कहा जाता है। एक बार फिर से बाजार गुलजार हो गया है और बाजार एक बार फिर से अपनी गति में आ चुका है। एक बार फिर चुनाव नतीजों के चौदह दिन बाद आज ये आंकड़े कुछ और ही कहते हैं। आज देखिए चार जून की तस्वीर आप देख लीजिए। चार जून को सेंसेक्स क्या होता है, बहत्तर हजार उन्यासी, कितना गिरावट, पांच दशमलव सात चार फीसदी गिरावट है। चार तारीख यानी कि परिणाम के दिन की बात कर रहे हैं। निफ्टी क्या होता है, पांच दशमलव नौ तीन फीसदी की गिरावट, इक्कीस हजार आठ सौ इक्कीस हजार आठ सौ चौरासी दशमलव पांच शून्य फीसदी। और देखिए ये बहत्तर देखिए, और फिर देखिए आज का कुछ सिनेरियो ऐसा दिखाई देता है। चौदह दिन में सतहत्तर हजार तीन सौ छब्बीस, बहत्तर हजार उन्यासी से सतहत्तर हजार तीन सौ छब्बीस, यानी कि लगभग अगर आप लगाएंगे तो पांच हजार जो है पॉइंट का उछाल है। और ये जो है बढ़ोतरी आप देख रहे हैं, ये कल और आज में आप देख रहे हैं। और निफ्टी की अगर बात की जाए तो तेईस हजार पांच सौ तिहत्तर और शून्य दशमलव तीन जून को जी जो उछाल के साथ आया है।
और जब ये आंकड़े बता रहे हैं, समझा रहे हैं आपको, तो चार जून की सियासत भी जरूर आप समझ लीजिए। चार जून को जब नतीजे आए, शेयर बाजार गिरा, तो उसके बाद किस कदर किस कदर किस कदर सियासत हुई थी देख लीजिए। आज वो ये आंकड़े जो हैं उन सियासतदानों को जिस जो उन्होंने उस दिन बोला था उनको चुभेंगे। देखिए,
चुनाव के समय प्रधानमंत्री ने, होम मिनिस्टर ने और फाइनेंस मिनिस्टर ने स्टॉक मार्केट पर टिप्पणी दी। होम मिनिस्टर ने सीधा कहा कि चार जून को स्टॉक मार्केट आसमान में जाएगी, लोगों को खरीदना चाहिए। थर्ड जून को स्टॉक मार्केट सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है और चार जून को खटाक से स्टॉक मार्केट अंडरग्राउंड चला जाता है। हिंदुस्तान की स्टॉक मार्केट की हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कैम है।
हम सब जानते हैं कि इक्विटी मार्केट अलग अलग समय पे चुनाव आ रहे हैं तो चुनाव के हिसाब से अलग अलग आंकड़े जब रिजर्व बैंक पेश करता है, अलग अलग विकास के आंकड़े जब आते हैं, उसके हिसाब से इक्विटी मार्केट में बदलाव होते रहता है और ये दुनिया भर में इस प्रकार से इक्विटी मार्केट चलती है। कोई बड़ा इवेंट ना भी हो तो भी इक्विटी मार्केट में उतार चढ़ाव साधारणतः चलते रहते हैं।
सुन लिया आपने, ये सियासत चल रही थी। और आज जब सेंसेक्स अपने ऑल टाइम हाई पर पहुंच गया, तब भी मुंबई में शेयर मार्केट पर राजनीतिक हलचल तेज थी। अब शेयर मार्केट में घोटाले का आरोप लगाकर इंडिया गठबंधन ने सेबी से शिकायत की है। आज मुंबई में शिवसेना उद्धव गुट के सांसद अरविंद सावंत ने अगुवाई की और इस गुट ने क्या किया, इंडिया गठबंधन के नेता ने क्या किया, मुंबई में सेबी में पहुंचे और इन्होंने शिकायत कर दी। एग्जिट पोल और काउंटिंग वाले दिन मार्केट में हुए उठापटक की जांच की मांग की गई है। एग्जिट पोल और काउंटिंग वाले दिन जो मार्केट में जो ये जो देखने को मिला, जो ये डिफरेंस था, जो ये पूरी उठापटक थी, यानी कि इस तारीख और जो तीन तारीख का आपको बताया गया, जो पांच दशमलव सात चार फीसदी की गिरावट हुई और पांच दशमलव नौ तीन फीसदी की गिरावट हुई है, और इसके एक दिन पहले जो बढ़ोतरी हुई थी, इसको लेकर उन्होंने मांग की है, सेबी से शिकायत की है। क्या किया है जरा उसे सुनिए, समझिए।
अब तीस लाख करोड़ का घोटाला हुआ, घपला हुआ, नुकसान हुआ। नुकसान किसका हुआ? गरीबों का, मध्यम वर्गीयों का, जो इन्वेस्टमेंट करते हैं ऐसे।
छोटे छोटे निवेशक।
फायदा किसको हुआ वो भी तो जांच होनी चाहिए। जैसे कल्याण बनर्जी दो तीन लोगों के नाम ले लिए, एक ही दिन में पाँच सौ, छह सौ, आठ सौ करोड़ रुपया प्रॉफिट मिल जाता है। कैसे हो जाता है सारी चीजें? सेबी क्या साइलेंट बैठे क्या? मैंने पहले कहा you should not keep a silent on this. आप लोग साइलेंट रहते हो, आपको इस पे जांच करनी चाहिए। और ये जांच इसलिए कि ये स्कैम है।
तो इस तरह से कुल मिलाकर सियासत हुई, लेकिन अच्छा ये है कि बाजार चल पड़ा है और बाजार गति में है। आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे आपके मुद्दे की। बहुत महंगा है भैया, क्या महंगा है? टमाटर महंगा है, गोभी महंगी है, पत्ता गोभी महंगी है, मिर्ची महंगी है, बरबटी महंगी है, सब कुछ महंगा है। क्यों महंगा है? गर्मी बढ़ गई है, बढ़ती गर्मी से सभी परेशान हैं। इसी बीच सब्जियों के बढ़ते दामों ने भी लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। ट्रांसपोर्टिंग का खर्चा ज्यादा होने की वजह से शहर में सब्जी रिकॉर्ड तोड़ महंगी बिक रही है। बाजार में मूंग, बरबटी, अदरक समेत कई ऐसी सब्जियां हैं जिनकी कीमत सौ से एक सौ चालीस रुपए किलो तक पहुंच गई है। टमाटर के दाम पचास से साठ रुपए तक पहुंच गए हैं। ऐसे ही आइए अन्य सब्जियों के दाम भी जान लीजिए, समझ लीजिए कि क्या कुछ है कीमत, क्योंकि बात है आपके जेब की और आपके जेब की जब हम बात करते हैं तो आपकी हर चीज विस्तार से बताते हैं। सब्जी के दाम समझिए। आलू, आलू क्या है? आलू यहां समझ लीजिए, यहां समझाने के लिए इधर आना पड़ेगा और विस्तार से आपको बताना पड़ेगा। आलू पचास से साठ थोक में बिक रहा है और अस्सी से सौ रुपए बाजार में खुले में बिक रहा है। आप बाजार जाएंगे तो क्या होगा, आपको कितने में मिलेगा? अस्सी से सौ रुपए में। गोभी देख लीजिए, पचास रुपए में थोक में मिल रही है, सत्तर रुपए में खुले में मिल रही है। प्याज देख लीजिए, चालीस रुपए थोक में मिल रही है। जाएंगे आप कहेंगे भैया एक बोरी प्याज चाहिए तो कहेगा चालीस रुपए भैया किलो है, ले लीजिए चले जाइए। अगर वहीं आप कहेंगे एक किलो चाहिए तो बोलेगा पचास रुपए निकाल के दे दीजिए। टमाटर लेने आप जाएंगे थोक की एक कैरेट टमाटर दे दो भैया, क्या भाव लगाओगे, तो कहेगा तीस से पैंतीस। और अगर आप कहोगे एक किलो चाहिए तो कहेगा भैया सत्तर रुपए किलो है, साठ रुपए किलो है, ले जाइए, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। धनिया अगर लेने जाएंगे आप तो नब्बे रुपए रुपए किलो थोक के भाव हैं। और अगर वहीं बाजार दाम की बात की जाए, यानी कि खुले बाजार की बात की जाए, तो दो सौ रुपए किलो आपको धनिया मिलने वाली है। तो धनिए के जिसको चटनी खानी है, धनिए के लिए आपको धनिए का जो कुछ भी बनता है नमक के साथ बनता है, धनिए के पराठे बनते हैं, तो आपको जेब ज़्यादा खाली करनी पड़ेगी, खर्च करना पड़ेगा। सीधे चलेंगे यहाँ से वाराणसी इस आपके मुद्दे की बात करने के बाद और दिखाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां बाबा विश्वनाथ के पूजन अर्चन कर रहे हैं, उसी की बात करेंगे।
तिरस्तु उत्तरोत्तर वृद्धिरस्तु। श्री विश्वेश्वरः प्रसन्नोस्तु।
देखिए,
सत्या सन्तु यजमानस्य कामाः। नमः पार्वतीपतये हर हर महादेव।
नमः शम्भवे च शम्भवे नमो नमः शम्भवे शम्भवे च शम्भवे शम्भवे च मयो भवे मयो भवे च शम्भवे च मयो भवे शम्भव इति शम्भवे च मयो भवे मयो भवे च मयो भवे च मयो भवे।
आय नमः, दामोदराय नमः, संकर्षणाय नमः, वासुदेवाय नमः, प्रद्युम्नाय नमः। कुरु प्रजाभ्यो भयन्नः पशुभ्यः तिर्भवतु। श्रीमन्महागणाधिपतये नमः। लक्ष्मीनारायणाभ्यां उत्तरायणे ग्रीष्म ऋतौ महामांगल्य प्रथमासोत्तमे पुण्यपवित्रे शुभे विघ्नता परिसमाप्त्यर्थं महागणपति स्मरणं च करिष्पुतते नमः। जाते रुद्रशिवा तनूरघोरा पापकासिनी सन्तमया गिरिसन्ता विचाकसी जामि भुङ्गिरिसन्तहस्ते विभर्गस्तवे शिवाङ्गिरित्रतां कुरु माहि त्वा तमम्बा विजयन्धनुः कपर्दिनो विशल्यो बाणवान्नुदार्जः सदृष्टो मृडत्वां गन्धर्वा आखानस्त्वामिन्द्रस्त्वां बृहस्पति अम्मा जद्देवे कुत्र्यायुघन्तन्नो अस्तु त्र्यायु।
तो तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जीतने के बाद बाबा विश्वनाथ का आशीर्वाद ले रहे हैं। बाबा विश्वनाथ की इसी दर्शन के साथ आपको छोड़कर जाते हैं, इसी खूबसूरत तस्वीर के साथ। सुखी रहिए और स्वस्थ रहिए, कुशल रहिए, इसी कामना के साथ दीजिए इजाजत।
देवता वरुणो देव कर्पूर गौरं करुणा।
नमस्कार।